ग्रेटर नोएडा में बसे एक छोटे से गांव सुनपुरा में सन 2016 से संचालित है संस्थानम अभय दानम, एक ऐसी संस्था जिसमें मूक प्राणी एवं असहाय पशु पक्षियों के पालन पोषण से लेकर चिकित्सा तक की उत्तम व्यवस्था की जाती है। संस्था में उपस्थित चिकित्सक एवं अन्य सदस्य दिल्ली एनसीआर एवं अनेक क्षेत्रों से 24 घंटे असहाय पशु पक्षियों का रेस्क्यू कर जीवन दान देने का नेक कार्य कर रहे हैं। संस्था में ज्ञान दानम गुरुकुल भी चलाया जा रहा है, जहां छोटे बच्चों को लौकिक शिक्षा के साथ जैन धर्म एवं जीवन उपयोगी संस्कार भी दिए जा रहे हैं। शिक्षा ही नहीं बल्कि बच्चों के रहने एवं खाने की भी निःशुल्क व्यवस्था की जाती है। इनके साथ ही संस्थान में औषधानम आयुर्वेदिक एवं प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र में चिकित्सकों के परामर्श से लोगों का उपचार निःशुल्क किया जाता है। संस्था में हथकरघा एवं हस्तशिल्प प्रशिक्षण केंद्र भी संचालित है, जिसमें युवाओं को विभिन्न कलाओं का निःशुल्क प्रशिक्षण प्रदान किया जा रहा है। सन 2017 में इस परिसर में श्री दिगंबर जैन मंदिर की स्थापना भी की गई, जहां अरिहंतगिरी तमिलनाडु से लाई गई मूलनायक भगवान शांतिनाथ की मनोहारी प्रतिमा लगभग 500 वर्ष प्राचीन है। प्रतिमा इतनी निराली है कि हर कोई इन पर मोहित हो जाता है। मंदिर जी में प्रतिदिन प्रभु का अभिषेक, शांति धारा एवं पूजन होता है। वर्तमान में पशुजन्य दुग्ध पदार्थ क्रूरता मुक्त न होने के कारण यहाँ अभिषेक हेतु वनस्पतिजन्य विकल्पों जैसे कि नारियल जल, पुष्प एवं फलों के रसों का प्रयोग किया जाता है। क्षेत्र पर हस्तलिखित पांडुलिपि संग्रहालय, जैन वीगन ऑर्गेनिक भोजनालय, गुरुकुल निर्माण का कार्य निरंतर चल रहा है। यदि आप भी ऐसे मनमोहक स्थान संस्थानम अभयदानम के किसी भी कार्य एवं क्षेत्र में सहयोग देना चाहते हैं तो संपर्क करें nine eight six eight three five six nine four six, nine three two nine three double two zero four zero. Acharya Shri Uma Swami विरचित Tattvartha Sutra Pathshala. मंगल आशीर्वाद परम पूज्य आचार्य श्री 108 श्रुत सागर जी महाराज, परम पूज्य आचार्य श्री 108 प्रमुख सागर जी महाराज। प्रेरणा स्रोत परम पूज्य मुनि श्री 108 प्रणम्य सागर जी महाराज एवं परम पूज्य पाठशाला प्रणेता मुनि श्री 108 अनुमान सागर जी महाराज। नमन करता स्वर्गीय श्री उमाशंकर जैन गाजियाबाद वाले।
छठे ऐसा उल्लेख आता है। कई गुरुओं ने इस प्रकार के बहुत सारे भजन गीत भी बनाए हैं कि जो मुनि महाराज होते हैं वो छठे और सातवें गुण स्थान में झूलते रहते हैं। इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया है। कभी वो छठे गुण स्थान में आ जाते हैं, कभी जब ध्यान अवस्था में होते हैं और वो उत्कृष्ट ध्यान में धीरे धीरे पहुंच रहे होते हैं तब वो सातवें में चले जाते हैं। फिर जब उनका मनवचन काय के योग की प्रवृत्ति रहती है, थोड़ा बहुत उनमें कषाय रह जाती है, तब वो वापस से छठे में आ जाते हैं। तो इस प्रकार से क्षायोपशमिक चारित्र में क्या होता है, अनंतानुबंधी वो सब तो क्या हो गई, <clears throat> रही नहीं, अप्रत्याख्यान भी चली गई, प्रत्याख्यान भी आ गई, यानी कि उन्होंने दिगंबर अवस्था को अंगीकार कर लिया, परंतु अभी पूर्ण आगे नहीं बढ़े। सातवें गुण स्थान से जितने भी जीव आगे बढ़ते हैं वो कौन से होते हैं? अभी पंचम काल में ऐसा आया है कि सातवें गुण स्थान से आगे के जीव बहुत कम होंगे या ना के बराबर होंगे। तो क्यों? क्योंकि वो ध्यान अवस्था में ही धीरे धीरे करके ऊपर बढ़ते जाते हैं और उनका सूक्ष्म काय योग आगे जाके रह जाता है। तो आगे हम जब इसका गुण स्थान की चर्चा करेंगे तो चौदह गुण स्थानों का वर्णन ये वाले जब सारे सूत्र हो जाएंगे उसके बाद आपको अवश्य कराएंगे, तो और अच्छे से आपको समझ में आएगा। आगे समझ में आपको क्षायोपशमिक चारित्र छठे और सातवें में रहते हैं। यहाँ पर ये संजुलन, ये तीन प्रकार का इनका उदय आने पर छह हो गया है और नो कषाय क्या है उसकी उदय सराग संयम भी इसे बोलते हैं, राग के साथ संयम। अब इसमें एक चीज और एक सूत्र में रह गई थी जो आपकी पुस्तक में दी हुई है। ज्ञानावरणी कर्म के पांच भेद होते हैं, जिनमें चार भेद जो ज्ञानावरणी कर्म भी आपके आठवें अध्याय में आएगा, जो ज्ञान गुण को ढाके। हमारी आत्मा में केवल ज्ञान यानी कि मात्र ज्ञान पहले से विद्यमान है, परंतु उसके ऊपर क्या है, आवरण, एक चादर ढकी हुई है। तो कौन कौन सी चादर है? जो पांच सम्यक ज्ञान है, मति, श्रुत, अवधि, मन परे और केवल, इनके ऊपर आवरण ढका हुआ है। तो यही पांच प्रकार हो गए, मति ज्ञानावरण, श्रुत ज्ञानावरण, अवधि ज्ञानावरण, मन परे ज्ञानावरण और केवल ज्ञानावरण। तो ये हमारे ज्ञानावरणी कर्म के ये पांच भेद हैं। इसमें यहां पर क्षयोपशम में जो ज्ञान की बात हो रही थी, जो अभी बताया चार ज्ञान, क्षयोपशम में कौन कौन से आए? मति, श्रुत, अवधि और मने परे। क्यों आए? क्योंकि जो केवल ज्ञानावरण कर्म है वो सर्वघाती होता है कि उसमें थोड़ा बहुत कम ज्यादा का चक्कर नहीं होगा, या तो वो पूरी तरह से ढका हुआ होगा या पूरी तरह से हट जाएगा। जो ये चार ज्ञान थे, मति, श्रुत, अवधि और मने परे, इसमें क्या हो सकता है, क्षयोपशम रहेगा, थोड़ा अंश प्रकट होगा और थोड़ा ढका रहेगा। तो ये भी एक बार लिख लेते हैं, आपकी पुस्तक में वैसे दिया हुआ है कि जो ज्ञान है, ज्ञानावरणी कर्म के चार पांच भेद हैं, जिसमें से सर्वघाती और देशघाती दो शब्दों का प्रयोग किया गया है। सर्वघाती माने जो पूरी तरह से जिसका घात हो, और देशघाती मतलब पूरी तरह से ना होकर थोड़ा बहुत घात हो और थोड़ा बहुत रह जाए। तो यहाँ जो क्षयोपशम की बात करेंगे हम सर्वघाती की ना करके देशघाती वाली ही करेंगे। ये कल आपको दिखाने से रह गया था, है ना। ज्ञानावरणी कर्म के पांच भेद। जैसे मुनि यहाँ पर इस सूत्र में, मतलब इस अध्याय में आपको समझने के लिए आपको आठवें अध्याय का आश्रय बार बार लेना पड़ रहा है, क्योंकि कर्मों का वर्णन वहां पर दिया है आचार्य महाराज ने। ज्ञानावरणी कर्म के पांच भेद कैसे? हमें कौन सा वाला ज्ञान का आवरण हटाना है? मति, श्रुत, अवधि, मने परे। अब आपको धीरे धीरे देखिए, मैंने कहा था ना कि पहली बार जो कर रहे होंगे उनको दिक्कत आएगी। अब ये चीजें रिपीट हो रही हैं तो अब आपको धीरे धीरे चीजें पक्की होनी शुरू हो जाएंगी। मने पर्याय और केवल। अब आवरण लग गया तो क्या हो गया? ये मति ज्ञान नहीं है, मति ज्ञानावरण। क्या बन गया? ज्ञानावरण, यानी मति ज्ञान के ऊपर आवरण है, जिसकी वजह से मति ज्ञान कम ज्यादा है। श्रुत ज्ञानावरण। तीसरा अवधि ज्ञानावरण, अवधि ज्ञान के ऊपर आवरण है, जिसकी वजह से हमें भूत भविष्य वर्तमान की चीजों का पता नहीं है कि हम पिछले भव में क्या थे, अगले भव के हमने कितने कर्म कैसे बांध लिए। मने परे ज्ञानावरण, हमें दूसरे के मन का नहीं पता चल रहा। क्यों? क्योंकि हमारे मने परे ज्ञान के ऊपर आवरण है। केवल ज्ञानावरण, हमें संसार की सभी द्रव्य एक साथ उनकी अनंत पर्याय और अपने स्वयं की जीव की सारी पर्याय दिखाई नहीं दे रही। क्यों नहीं दिखाई दे रही? क्योंकि केवल ज्ञानावरण। अब ये जो चारों हैं, ये चारों कैसे होते हैं? देशघाती, यानी इन्हीं का क्षयोपशम होता है, यही कम ज्यादा हो सकती हैं।
और ये केवल ज्ञानावरण कैसा है? सर्वघाती, यानी कि एक बार घात होगा, केवल ज्ञान में ये नहीं होगा कि थोड़ा सा केवल ज्ञान प्रकट हो गया जी और होना बाकी है। ये होगा तो एक साथ मोहनीय कर्म नष्ट होगा और आपके सारे घातीय कर्म नष्ट होते पूर्ण होगा, है ना। और इनमें क्या होगा? कम ज्यादा होगा, है ना। मने पर्याय में भी दो प्रकार के भेद थे, अवधि ज्ञान में भी क्षेत्र इत्यादि की सीमा रहेगी, श्रुत ज्ञान में भी कम ज्यादा रहेगा, मति ज्ञान में भी। तो ये क्षयोपशम यानी कि कुछ अंश प्रकट और कुछ उपशम, ये तो सीधे सीधे छायक आएगा कि पूरा छायक ज्ञान हो गया। इसमें क्या बोलते हैं इसलिए इसको सर्वघाती। तो यहां पर जो क्षयोपशम की बात हो रही है, जो ज्ञान में ये चार प्रकार के ज्ञान की ही बात करेंगे, जो कल के सूत्र में बताया था, ये पॉइंट लिखाने से रह गया था तो आज इसको करा दिया। इसके बाद आपके कौन कौन से हो गए भाव में, दोबारा रिवाइज करिए, औपशमिक, छायिक, छायोपशमिक। उसके बाद कौन सा भाव पड़ा था? औदिक, और पांचवा पारिणामिक। औदिक में हमने क्या देखा था कि कर्मों का उदय आने पर जो हमने कल कुछ काम किया तो आज उसका हमें परिणाम मिलेगा, उदय आएगा। हमने पढ़ाई करी तो एग्जाम में हम उसको क्या करेंगे, उसी को लिख के आएंगे, है ना। तो उदय आएगा, जैसे कर्म करोगे वैसा उसका फल भोगना पड़ेगा। हमने देखा था कि औदिक भाव और पारिणामिक भाव जीव और पुद्गल इत्यादि सभी द्रव्यों के हो सकते हैं, परंतु यहाँ पर बता जरूर दिया कि जीव और पुद्गल के होते हैं, लेकिन हमें किसको मोक्ष कराना है? पुद्गल को मोक्ष कराना है कि जीव को मोक्ष कराना है? बताइए। आत्मा को मोक्ष होता है, पुद्गल को तो मोक्ष होता नहीं है, जो वस्तु इत्यादि हैं। तो इसलिए यहाँ पर जो अब चर्चा करेंगे अगले सूत्र में औदिक भावों की, तो वो पुद्गल की दृष्टि में न रख के आत्मा के भावों से औदिक भाव क्या होते हैं उसकी चर्चा करेंगे। हमने दूसरा सूत्र पढ़ा था इस अध्याय का, क्या था? द्वे नवाष्टा, आगे क्या था? एक द्वे नवाष्टा दश एक विंशति, है ना। क्या था निकाल लीजिए आप अपने में सूत्र। क्यों हम निकाल रहे हैं? क्योंकि भाई गिनती चल रही है ना एक एक करके। द्वे नवाष्टा दशैक विंशति, तो अष्टादश तक हो गए हमारे वाले इसमें अठारह प्रकार। तो अब क्या अष्टादश के बाद बचा?
चौथे नंबर पे एक विंशति। एक विंशति माने एक माने एक, विंशति माने बीस, तो कितना हो गया था? इक्कीस, ट्वेंटी वन। तो ऑटोमेटिकली अब आप समझ लीजिए कि अगला जो सूत्र आने वाला है उसमें इक्कीस नाम होने चाहिए। किसके होने चाहिए? चौथा वाला कौन सा था? औदिक, यानी कि आत्मा के जो हमने कर्म पिछले किए हैं उनका जो उदय आएगा वो इक्कीस प्रकार से आ सकता है। औदिक भाव के एक विंशति, बिल्कुल सिस्टम से सूत्र बनाए हैं, जरूरी नहीं है इक्कीस लिखे हैं, जैसे यहाँ पे अठारह लिखे नहीं थे लेकिन हमने उनको अठारह पूरा किया है ना, उसमें लिख दिया कि इसके चार, इसके तीन, इसके पंच, ऐसे कर करके। तो ऐसे ही अगला सूत्र देखेंगे, बड़ा ही सुंदर सूत्र है, बड़ा ही आनंद आएगा आपको छठा सूत्र करने में। ये भी थोड़ा बड़ा सूत्र है क्योंकि इक्कीस भावों में समझने हैं। किसके समझना क्यों जरूरी है? पहले जानकारी होगी तभी ज्ञान में परिणति होगी, तभी आचरण कर पाओगे। बिना जानकारी के अगर सीधे आचरण करने लग जाओगे तो हो सकता है कि जो भी चारित्र धारण करें तो मिथ्या में ना चले जाएं। गलत भावों से भले ही आपने अगर सही अवस्था सही चारित्र धारण कर लिया तो वो मोक्ष मार्ग नहीं कहलाता। <clears throat> तो इसलिए जानकारी होनी बहुत जरूरी है कि भाव कौन से हैं, है ना। तो लिखते हैं हम यहां पर छठे नंबर का सूत्र, गति कषाय लिंग मिथ्या दर्शना। गति कषाय लिंग मिथ्या दर्शना। ज्ञाना संयता सिद्ध। ज्ञाना संयता सिद्ध। लेश्याश्चतुश्चतुस्त्रयी। लेश्या चतुष लेश्याश, लेश्या के बाद भी आधा शाह है, फिर चतुष लेश्याश चतुष चतुस्त्रयी।
कई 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 क, यहाँ कई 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 क षड भेदा। देखिए कितना इंटरेस्टिंग सूत्र है, कितनी बार कई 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 लिखा है। इसको समझेंगे कई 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 का क्या मतलब है। गति कषाय लिंग मिथ्या दर्शना ज्ञाना संयता सिद्ध लेश्याश्चतुश्चतुस्त्रयी कई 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 क षड भेदा। लिंग को दो तरीके से लिख सकते हैं, कई पुस्तकों में ऐसे लिखा रहता है और फॉन्ट साइज की प्रॉब्लम की वजह से, और वैसे ऐसे भी लिख सकते हैं लिंग, ठीक है। ड के नीचे ग, ये जो यह होता है क ख ग घ ण, क ख ग घ और ये वाला जो न होता है, तो जब बिंदी वाला कुछ लगाते हैं हम आधा शब्द, तो इसमें इस प्रकार से तीर्थंकर में भी, क्योंकि क वर्ग का है तो इसी प्रकार से कई जगह लिखा मिलता है तीर्थंकर में भी।
प्राकृतिक वातावरण में स्थित है। यहाँ बहुत सुंदर हसमुख प्रतिमा है। नेमिनाथ भगवान की, मुनीश्वर भगवान की, की दर्शन करके मन प्रफुल्लित हो जाता है। यहाँ पे गौशाला चल रही है, पशु पक्षियों के लिए प्राकृतिक वातावरण है और खाने की भी यहाँ उत्तम व्यवस्था है। बहुत ही अच्छा लगा, बार बार आने का मन कर रहा है। तीर्थंकर लेनी आना चाहिए। सभी जैन बंधु यहाँ पधारे और दर्शन करके अपने आप को कृतार्थ माने, धन्य माने।
नदी के अंदर से ये प्रतिमा निकली है। ये पूरा मंदिर नदी में से निकला है। आप सभी को यहाँ के दर्शन करने चाहिए और जरूर से आना चाहिए।
यहाँ पे गौशाला और हथकरघा का काम भी चलता है और बहुत ही अतिशयकारी प्रतिमा है, बहुत ही सुंदर, जिसको देखते ही मन ऐसा करता है कि बार बार यहाँ मंदिर आए और बार बार दर्शन करें।
प्रतिमा इतनी अतिशयशाली है कि दोबारा वापस मंदिर फिर दर्शन करने आए हम लोग।
आचार्य श्री उमा स्वामी विरचित Tattvartha Sutra Pathshala. मंगल आशीर्वाद परम पूज्य आचार्य श्री 108 श्रुत सागर जी महाराज, परम पूज्य आचार्य श्री 108 प्रमुख सागर जी महाराज। प्रेरणा स्रोत परम पूज्य मुनि श्री 108 प्रणम्य सागर जी महाराज एवं परम पूज्य पाठशाला प्रणेता मुनि श्री 108 अनुमान सागर जी महाराज। नमन करता स्वर्गीय श्री उमाशंकर जैन गाजियाबाद वाले। प्रायोजक ज्ञानदानम गुरुकुल।